लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये एक्जामपल सॉल्व करने के लिए कहा था उम्मीद करता हूँ कि आपसे ये एक्जामपल सॉल्व हो गया होगा अगर ये एक्जामपल आप सॉल्व नहीं कर पाए हैं मतलब आपको transfer function निकालना है इस block diagram का तो आप directly इसका transfer function नहीं निकाल सकते हो आपको पहले इसको reduce करना होगा एक simple form में आपको reduce करना होगा ताकि आप इसका transfer function निकाल सकें किसी भी block diagram को solve करने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं एक से ज़्यादा तरीके से block diagram को solve किया जा सकता है अब जैसा कि हम इस block diagram में देखें तो हमको जो सबसे पहले जो step है वो आपका यह उनना चाहिए कि जो directly जो चीज solve हो रही है आप directly उसको solve कर लें यहाँ पर अगर हम देखें तो हम इन दोनों को directly solve नहीं कर सकते हैं लोग बना रहे हैं तो इसको हम directly पहले solve करते हैं इस loop का इस पात का जो gain है वो 1 है यहाँ पर कोई edge block नहीं लगा है तो इसका gain 1 होगा तो आप इसको feedback elimination वाले rule के साथ solve करेंगे जो आप इसको solve करेंगे तो आपके पास यह solution आएगा g2 upon 1 अब देखें यहाँ पर sign negative है तो मतलब आप यहाँ पर plus लगेंगे फिर यहाँ पर आता है gs hs तो gs कह है g2 है और hs कह है 1 है तो dot 1 हो जाएगा तो आपके पास हो जाएगा g2 upon 1 plus g2 तो इसको solve करने के बाद हम यहाँ पर एक single block लगाएंगे और हमारा जो diagram में हो कुछ इस तरीके का दिखने लगेगा तो अभी आपका diagram अब कुछ इस तरीके का बन गया यहाँ से आपने feedback को eliminate कर दिया और single block आपने यहाँ पर बना लिया इसके बाद हम कैसे solve कर सकते हैं देखिए अब जो आपको simplified form यहाँ पर नजर आईगी तो आप यह कर सकते हो कि इस summing point को इस block से पहले ले आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है इस पात को ही तो आप इधर ला रहे हैं एक तरीके से अगर आप देखा जाए तो जो change आएगा वो क्या आएगा कि यह पात जो है इधर आजाएगा और यह block जो है इस summing point के इधर आजाएगा तो ऐसी condition में क्या करते हैं हम हमेशा इस पात में इस block का divide करते हैं जैसा कि यहाँ पर मैं जो है यहाँ पर divide करूँगा 1 by G1 से ताकि मेरे output में कोई change नहीं आएगा वो मैंने आ यहाँ पर देख सकते हैं जो मैंने आपको पहले बताया था कि जब भी कोई summing point को हम किसी block से पहले लेकर के जाते हैं तो हम वहाँ पर 1 by G1 का multiplication करते हैं उस path में जिसको हम पहले shift कर रहे हैं तो इससे क्या होता है कि हमारे output में कोई change नहीं आता है तो आपको यहाँ पर भी क तो इस summing point के इधर आई ही चाहेगा और यहाँ पर जो है यह आप लिखेंगे G3 upon G1 क्योंकि G1 का multiply आपने यहाँ पर कर दिया अब हमारे पास कुछ इस तरीके का बन गया तो अब हम यहाँ पर देखिए इन दोनों को सिधा सिधा cascade में solve कर सकते हैं मतलब इन दोनों के gain को multiply क कर सकते हैं यह चीज़े आपके लिए आसान होनी चाहिए मैंने आपको बहुत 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 बता दिया हर एक्जामपल में यह तो हमने solve किया ही किया है कि जब भी दो ब्लॉक सीरीज में लगे हो तो उन दोनों के gain को multiply कर देना होता है और देखिए जब आप in cascade और अब यहां पर आप क्या करने वाले हो कि इन दोनों summing point को interchange भी करने वाले हो इन दोनों को interchange हम इसलिए करने वाले है क्योंकि यह जो feedback loop है यहां से directly solve नहीं हो सकता है क्योंकि summing point बीच में आ रहा है तो इस summing point को अगर हम किसी तरीके से यहां से illuminate कर दें तो यह वाला जो loop है यह यहां पर आ जाएगा और आप इसके साथ directly solve कर पाएंगे तो सबसे पहले इनको case case में जब हम solve करेंगे तो यह हमारे पास बनेगा g1.g2 upon 1 plus g2 उसके बाद यह h1 भी यहां पर आ जाएगा जब हम इन दोनों को interchange करतेंगे तो अभी वो next diagram में हम देखते हैं देखे यहां पर आप देख सकते हैं कि यह वाला जो summing point था यह अब यहां पर आ चुका है मतलब तो feedback पाता हो यहां connect हो जाएगा अब यहां connect होने के बाद इसको आप directly solve कर सकते हैं अब जब इसको हम directly solve कर सकते हैं तो हम कैसे solve करेंगे gs upon 1 plus gshs जब भी यहां पर negative sign होगा तो 1 plus gsh तो देखें gs हमारा क्या है g1, g2 upon 1 plus g2 upon 1 plus g1, g2 upon 1 plus g2 dot h1 तो अभी यह क्या बन जाएगा g1, g2 ठीक है 1 plus g2 plus g1, g2 dot h1 इस तरीके से हो जाएगा यह और यह cancel out हो जाएगे तो आपके पास अब जो नया block बनेगा इस पूरे की जगे एक single block बनेगा वो आपका यह block बनेगा अब देखें यहां पर क्या हुआ कि हमने summing point को जब इधर ले आए तो यह summing point जब इधर आ गया तो यह वाला connection directly इस तरीके से हो रहा है अब आप इसको कैसे solve करेंगे तो देखें यहां पर जो यह forward path है इसका gain 1 है यहां पर जब कोई block connected नहीं है तो इसका gain आप 1 मानेंगे अब इसको 1 से directly आप solve कर सकते हैं ना यह भी forward path है यह भी forward path है दोनों forward path है तो मतलब आप parallel blocks की solve करते हैं मतलब आप ऐसे solve करेंगे 1 plus G3 upon G1 तो यह बन जाएगा finally G1 plus G3 upon G1 इसके बाद अब यह दोनों हट के एक block बन जाएगा यह पूरा हट के एक block बन जाएगा बाद में दोनों को series में solve करना है तो देखें G3 plus G1 upon G1 यहाँ पर एक single block बन चुका है और यहाँ पर जो है G1, G2 और 1 plus G2 plus G1, H1 आपके पास यह एक single block बन चुका है इन दोनों को cascade में solve करना है, series में solve करना है तो जब हम इनको series में solve करेंगे तो directly इनके gain को multiply कर देंगे तो हमारे पास इस तरीके से बन जाएगा यह आपक सारी चीज़ें आपर लिखनी है, यहाँ पर भी आपको लिखना है solving these blocks in case kit ठीक है उसके बाद आप यहाँ पर final जो लिखेंगे वो आप ऐसे लिखेंगे CS upon RS क्योंकि आपसे CS upon RS का ratio पूछा गया था, CS upon RS का जो ratio है वो यही gain होता है